पहले जो क्वेश्चन पूछा जाता है वह पूछा जाता है हिंदी गद्य साहित्य से, ठीक है। पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर कुछ प्रश्न इंपॉर्टेंट लिए हैं जिससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके सब इसी में से पूछे जाएंगे, ठीक है। शुक्ल एवं shuklottar yug, तो आप लोगों का जो गद्य का क्वेश्चन पूछा जाएगा वह शुक्ल और shuklottar yug से पूछा जाएगा, ठीक है। तो निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। मुंशी प्रेमचंद एक कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं और रामवृक्ष बेनीपुरी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे। तो इसमें आपको देखना है कि जो सही ऑप्शन हो, ठीक है। रामवृक्ष बेनीपुरी सरस्वती पत्रिका के संपादक थे तो बिल्कुल नहीं थे, महावीर प्रसाद द्विवेदी थे, ठीक है। चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संग्रह है, बिल्कुल सही है, ठीक है, आपको उस पर टिक कर देना है। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही सत्य है उसे पहचान कर लिखिए। इसी तरह के क्वेश्चन 10th को पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। जयशंकर प्रसाद आलोचक के रूप में प्रसिद्ध हैं, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जो हैं वह एक निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, यह ऑप्शन सही है, ठीक है। आगे का देखेंगे। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो रामवृक्ष बेनीपुरी सरस्वती पत्रिका के संपादक हैं, बिल्कुल नहीं। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी के प्रथम आलोचक हैं और यह आपका ऑप्शन सही है, ठीक है। अगर आपको ऑप्शन मिल जाता है सही तो आप टिक कर दोगे, ठीक है। आगे का नहीं आपको देखना है, अगर आपको सही एकदम कंफर्म है कि हाँ ये चीज़ सही है, ठीक है। और कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। अगला क्वेश्चन, तो गुलाब राय प्रसिद्ध कवि थे, डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय प्रसिद्ध नाटककार थे, बिल्कुल नहीं। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय इतिहास एवं पुरातत्व के विद्वान थे, यह बात बिल्कुल सही है। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय के जीवन परिचय में मैंने आप लोगों को बताया है कि यह पुरातत्व के विद्वान थे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन, कोई एक कथन सत्य है उसे पहचान कर लिखिए, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक महान कवि थे। जन्मेजय का नागयज्ञ बाबू गुलाब राय का प्रसिद्ध नाटक है, जी नहीं, यह जयशंकर प्रसाद का है, ठीक है। मुंशी प्रेमचंद एक प्रसिद्ध उपन्यासकार थे, ये बिल्कुल सही है, मुंशी प्रेमचंद एक प्रसिद्ध उपन्यासकार थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास प्रसिद्ध कवि थे, प्रेमचंद कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध हैं, तो जी हाँ, प्रेमचंद एक कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध थे, यह बात बिल्कुल सही है। और यहाँ पर देखिए कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। कनुप्रिया धर्मवीर भारती का प्रसिद्ध उपन्यास है, हजारी प्रसाद द्विवेदी कवि एक कहानीकार हैं, बाबू गुलाब राय एक उपन्यासकार थे, प्रेमचंद एक कहानीकार एवं उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। अभी आपने पढ़ा कि प्रेमचंद एक कहानीकार और उपन्यासकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा कौन सी है? तो गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा जो है वह है मेरी असफलताएं, बाबू गुलाब राय के द्वारा रची गई है और आत्मकथा इसकी विधा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, हरिभाऊ उपाध्याय द्वारा रचित निबंध कौन सा है? तो साहित्यवालोकन जो है यह हरिभाऊ उपाध्याय के द्वारा लिखा गया निबंध है, ठीक है। सूरज का सातवां घोड़ा हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूरज का सातवां घोड़ा हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? तो यह जो है उपन्यास विधा है और धर्मवीर भारती के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। मुंशी सदा सुखलाल द्वारा रचित विधा है, तो मुंशी सदा सुखलाल के द्वारा रचित विधा सुख सागर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन जो है, ममता कौन सी विधा है? तो ममता कौन सी विधा है? ममता जो है वह कहानी है, ठीक है। और यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन जो आपको सही रहेगा वही टिक करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है? तो महादेवी वर्मा की जयशंकर प्रसाद, विष्णु प्रभाकर, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आपको विष्णु प्रभाकर पर टिक करना है, क्योंकि आवारा मसीहा के रचनाकार विष्णु प्रभाकर हैं। अथाह सागर कौन सी विधा है? तो अथाह सागर जो है वह कृति है, ठीक है, यानी कि कहानी। और अगला क्वेश्चन, एक घूंट किसकी रचना है? चौदहवां क्वेश्चन जो है, एक घूंट किसकी रचना है? एक घूंट जो है वह जयशंकर प्रसाद की रचना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, रेती के फूल कौन सी विधा है? रेती के फूल जो है वह निबंध विधा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो आकाशदीप जो है वह जयशंकर प्रसाद की रचना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब आप लोग ध्यान दीजिएगा, जितने हमारे गद्य साहित्य से क्वेश्चन थे, पंद्रह क्वेश्चन मैंने यहाँ पर आपको दिए, जिसमें से कि, जिसमें से कि आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो आपका शुक्ल और shuklottar yug से है, ठीक है। अब आगे हम हिंदी पद्य साहित्य को देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो अब हम गद्य साहित्य को पढ़ चुके हैं, उसमें से जितने भी क्वेश्चन आने थे वो हमने पढ़ लिए हैं। अब हम आ गए हैं हिंदी पद्य साहित्य के लिए, ठीक है। हिंदी पद्य साहित्य में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ritikal aur aadhunik kal। तो ritikal aur aadhunik kal से जुड़े जितने भी क्वेश्चन होंगे उनको हमको तैयार करना है, जो कि मैंने यहाँ पर सारे क्वेश्चन जो आपके 2023 बोर्ड में आने वाले हैं सारे मैंने यहाँ पर दे दिए हैं, जिसको आप तैयार करो, चाहे आप नोटबुक में लिखो, चाहे आप अपने दिमाग में सेट करो, जैसे आपकी इच्छा हो वैसे करो, लेकिन आपको जितना यहाँ पर दिया जा रहा है बहुत ही शॉर्ट में मैंने देने का प्रयास किया है, बहुत मेहनत लगी है इसको पूरा प्रश्न छांटने में, ठीक है। हम लोगों ने पूरी टीम बैठाकर जो है इसका रिसर्च किया है, फिर जाकर ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। फिजिक्स, आप मैथ, इंग्लिश ये सब पढ़ने में जो है ज़्यादा बिजी रहते हैं, हिंदी की तैयारी पूरी नहीं कर पाते हैं, हिंदी के लिए आपको टाइम भी नहीं मिलता है। तो कुछ ऐसा मैंने सोचा जिससे कि बच्चों को ज़्यादा दिक्कत ना हो और एक ही वीडियो में उनको ज़्यादा भटकना ना पड़े, एक ही वीडियो में उनकी हिंदी पूरी कंप्लीट हो जाए और उनके अच्छे मार्क भी आए, ठीक है। तो सभी लोग ध्यान से देखिएगा, ritikal aur aadhunik kal हमारा पाँच नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर भी बनेगा।
तो पहला क्वेश्चन जो है, रीतिकाल की विशेषताएं कौन सी हैं? तो इसमें तीन ऑप-, चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिनमें से कि आपका श्रृंगार रस की प्रधानता सही है, रीतिकाल की यह विशेषता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रीतिकाल की मुख्य धारा कौन सी है? और सारे क्वेश्चनों के आप देखते चलो कि कौन-कौन से सन में यह आया हुआ है, ठीक है, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो रीतिकाल की मुख्य धारा कौन सी है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, रीतिबद्ध काव्य धारा, निर्गुण भक्ति धारा। तो ऑटोमेटिक आप समझ जाइए, मैंने रीतिकाल का जो है आधुनिक काल का और रीतिकाल का पढ़ाया भी है आप लोगों को, उसमें सारे बताए हुए हैं कि आप लोगों को कौन सा पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए रीतिबद्ध काव्य धारा सही ऑप्शन होगा। ये सभी आपके भक्ति काल में जाएंगे, जो कि आपको से, आपके सिलेबस में है नहीं, आपको सिर्फ रीतिकाल और आधुनिक काल पढ़ना है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए, रीतिकाल की मुख्य धारा कितनी है? तो रीतिकाल की मुख्य धारा तीन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रीतिकालीन परंपरा से संबंधित ग्रंथ कौन सा है? तो यहाँ पर आपका बिहारी सतसई जो है रीतिकाल का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि हैं, रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि कौन है? केशवदास, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, कितनी नावों में कितनी बार के कवि हैं? तो कितनी नावों में कितनी बार के कवि कौन हैं? जयशंकर प्रसाद हैं या फिर धर्मवीर भारती या फिर रामधारी सिंह दिनकर। तो यहाँ पर आपको अज्ञेय का लगाना है, ठीक है। अज्ञेय जो है कितनी नावों में कितनी बार लिखे हुए हैं और यह बहुत बार पूछा भी गया है। अगला क्वेश्चन है, आंसू की रचना किस कवि द्वारा की गई है? तो आंसू, आंसू की रचना जो है जयशंकर प्रसाद के द्वारा की गई है, ठीक है। सही ऑप्शन जयशंकर प्रसाद है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी रचना भूषण की नहीं है? शिवा बावनी, शिवराज भूषण, छत्रसाल दशक, कवित्त रत्नाकर। तो यहाँ पर कवित्त रत्नाकर जो है वह भूषण जी की नहीं है और ये तीनों आपके वो भूषण जी की है, ठीक है। आपको यहाँ पर जितने क्वेश्चन मैंने दिए बस इतने ही आपको तैयार करने हैं आपको पद्य साहित्य के लिए, ठीक है। रीतिकाल और आधुनिक काल से जुड़े ये सारे क्वेश्चन हैं। अगला जो है, जो आपका रस से क्वेश्चन पूछा जाएगा वह रस से क्वेश्चन इसी तरह से पूछा जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, इसी तरह से आपको दे दिया जाएगा। शोक विकल रोवहि सबरानी, रूप राशि बल तेज बखानी। जो पहले आप लोगों को रस और छंद अलंकार ये सारे परिभाषा ये सारी चीज़ें लिखनी होती थी वो अब नहीं है। अब आपको ऑप्शनली क्वेश्चन में बताना पड़ेगा कि कौन सा रस है, इसकी परिभाषा जो है उसी में आपको पूछा जाएगा, वो आपको बताना रहेगा एक ही वर्ड में, ठीक है, टिक करना रहेगा। शोक विकल रोवहि सबरानी, रूप राशि बल तेज बखानी में कौन सा रस है, ठीक है। तो यहाँ पर रोने का आपको भाव प्रकट हो रहा है, यानी कि यह कौन सा रस है, आप करुण रस, ठीक है। करुण, जहाँ पर रोने का उदासी का भाव प्रकट होता है, किसी के बिछड़ने का भाव प्रकट होता है, वहां पर करुण रस होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर करुण रस टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन, रस के कितने अवयव या अंग होते हैं? तो रस के चार अवयव या अंग होते हैं, ठीक है। रस के कितने भेद हैं? तो रस के ग्यारह भेद हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद यहाँ पर देखिए हास्य रस का स्थायी भाव क्या है, तो हास्य रस का स्थायी भाव हास है, ठीक है। करुण रस का स्थायी भाव क्या है, तो करुण रस का स्थायी भाव शोक है। यही चीजें पूछी जाएंगी, इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला है। अगला जो है, नाना वाहन नाना बेसा बिहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू बिनु पद कर को बहुपद बाहु, कौन सा रस है? तो यहाँ पर जो शिव जी बारात लेकर गए थे, उनके बारात में बहुत सारे मुख वाले लोग, बहुत सारे हाथ वाले लोग, बहुत सारे कान वाले लोग, सब अजब गजब लोग गए थे, जिन्हें देखकर हंसी भी आ रही थी, ठीक है, जिन्हें देखकर लोगों को हंसी आ रही थी। बताइए ये बारात है कि क्या है? तो इस तरह से यहाँ पर क्या हुआ, यह हास्य रस हुआ, उन लोगों को देखकर हास्य का भाव उत्पन्न हो रहा था, तो यहाँ पर हास्य रस होगा, ठीक। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो है, अभी तो मुकुट बंधा था माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी न थे बलाज के बोल, खिले थे चुंबन शून्य कपोल। तो यहाँ पर जो है आपका करुण रस होगा। क्यों? अगला क्वेश्चन देखेंगे, तो यहाँ पर अब अलंकार से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको देखेंगे। ऐसे ही मैं संधि और शब्द रूप धातु रूप सारे क्वेश्चन यहाँ पर ली हुई हैं। आगे आपको गद्यांश पद्यांश निबंध हर एक क्वेश्चन बताया जाएगा, ठीक है। बस आपको कंसिस्टेंसी से देखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए अलंकार से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उपमा के कितने अंग होते हैं? उपमा के चार अंग होते हैं, ठीक है। उपमा के कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, सोहत ऊढ़े पीतपट श्याम सलोने गात, मनहु नील मणि शैल पर आतप पर्यो प्रभात, कौन सा अलंकार है? अगला देखिए, तो यहाँ पर सोहत ओढ़े पीठ पट, यहाँ पर मनहु दिया हुआ है, आप देख सकते हो मनहु, जहाँ पर मन मनहु जनहु जनहु ये सब दिया हुआ रहेगा वहाँ पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, ठीक है। तो उत्प्रेक्षा अलंकार पर टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन जो है, चरण कमल बंदव हरिराई में कौन सा अलंकार है? तो चरण कमल बंदव हरिराई में रूपक अलंकार है, ठीक है। कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार है। कि मुख मयंक सम मंजु मनोहर, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें जो है आपका रूपक अलंकार है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, प्रातः नभ था बहुत नीला शंख जैसे प्रयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर जो है आपका उपमा अलंकार होगा, ठीक है, उपमा अलंकार होगा। और यहाँ पर हमने जो है छंद से क्वेश्चन जो लिया हुआ है उसको देख लीजिए। छंद के कितने भेद होते हैं? तो छंद के जो हैं, छंद के चार भेद होते हैं, ठीक है, चार भेद होते हैं छंद के। अगला क्वेश्चन, जो सुमिरत सिद्धि होय गणनायक करिवर वदन के दोनों चरणों में कितनी मात्राएं होती हैं? ठीक है, तो दोनों चरणों में जो है चौबीस मात्राएं होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, रोला के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो रोला के प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, मूक होय वाचाल पंगु चढ़े गिरिवर गहन, जासु कृपा सो दयाल सकल कलिमल दहन, चरणों में कितनी मात्राएं हैं?
तो यहाँ पर कितनी मात्राएं हैं? तो यहाँ पर चौबीस मात्राएं होंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, सोरठा के दूसरे और चौथे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तो सोरठा के दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, ठीक है। और पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, इस पर भी हमें एक नंबर मिलेगा, ठीक है। बस इतने ही क्वेश्चन में से पूछा जाएगा और कुछ बाहर से पूछा नहीं जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको samas से लेना है, ठीक है। samas से भी मैंने पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं जिसमें से कि आपका पूछा जाएगा, बस इससे बाहर आपका कुछ भी नहीं आने वाला है। तो पहला क्वेश्चन है, सप्त ऋषि में कौन सा samas है? ध्यान रखिएगा सिलेबस से ही आएगा, आपके सिलेबस में द्वंद्व और द्विगु है, ठीक है। ज़्यादातर द्विगु samas है, तो द्वंद्व द्विगु द्वंद्व द्विगु आप दोनों पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सप्त ऋषि में कौन सा samas है? तो जो है जहाँ पर सप्त पंच, ठीक है, जहाँ पर समूह बनेगा वहाँ पर, यहाँ पर देखिए ऋषि, सप्त ऋषि यानी सात ऋषियों का समूह, ठीक है, तो वह आपका द्विगु samas हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चर और अचर में कौन सा samas है? तो चर और अचर में जो है द्वंद्व samas है, ठीक है। जहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन होंगे जैसे माता और पिता, स्त्री पुरुष, यह सब जो है द्वंद्व samas होंगे। और अब आप बता सकते हो कि जल थल में कौन सा samas है, आराम से बता सकते हो कि द्वंद्व samas है, ठीक है। त्रिभुवन में कौन सा samas है, बहुत ही आसानी के साथ बता सकते हो क्योंकि त्रि लगा हुआ है, त्रि का अर्थ तीन होता है, तीन भुवनों का समूह यहाँ पर, ठीक है, तो यह हो जाएगा द्विगु samas, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पंचपात्र में कौन सा samas है? अब आशा करती हूँ कि आप लोग आसानी के साथ सारे क्वेश्चन के आंसर दे दोगे, ठीक है। जहाँ पर आपको गिनती मिलेगी वहाँ पर द्विगु samas हो जाएगा, जहाँ पर आपको माइनस मिलेगा, ठीक है, और करके बराबर का अनुभव होगा वहाँ पर द्वंद्व samas होगा। जैसे स्त्री पुरुष, भाई बहन, माता पिता, ये सब द्वंद्व samas है, ठीक है। तो पंचपात्र में कौन सा samas है? पंचपात्र में द्विगु samas है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चतुष्पदी में कौन सा samas है? तो चतुष्पदी में द्विगु samas है। चतु यानी चार, चार पैरों वाला, ठीक है। चतुष्पदी में कौन सा samas है? तो द्विगु samas. अगला अगला क्वेश्चन हमारा उपसर्ग और प्रत्यय से है, ठीक है। आप samas से भी आपको एक नंबर मिलेगा, samas से क्वेश्चन पूछा जाएगा। उपसर्ग और प्रत्यय से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक नंबर मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको बस इतना ही जो आप देख रहे हो ऊपर में, बस इतना ही आपके सिलेबस में है, इतने का आप शब्द समझ लीजिए कि क्या क्या बनता है, बस आपको उतने में ही पूछा जाएगा कि इससे कौन सा शब्द बनता है, ठीक है। बस यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ जिस तरह के क्वेश्चन बनेंगे। परिक्रमा में कौन सा उपसर्ग है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्र मा क्र, तो उपसर्ग कौन सा है? उपसर्ग यानी जो पहले होता है, ठीक है, और प्रत्यय यानी जो पीछे होता है। तो यहाँ पर परि लगा हुआ है, ठीक है, परि, तो यह आपका सही ऑप्शन होगा, ठीक है, ग।
अगला क्वेश्चन प्रत्यय से है, तो प्रत्यय में आई, त्व, ता, पन, वा, हट, वट, ठीक है, बस इतने से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि आप तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल में दे देती हूँ आपको कि कौन कौन सा होगा, ठीक है। जैसे यहाँ बनावट में कौन सा प्रत्यय है, तो बनावट में कौन सा प्रत्यय है, तो बनावट में वट प्रत्यय है, ठीक है, पीछे का यही है। अगला जो है तत्सम से जो पूछा जाएगा आप लोगों का, पेड़, तरु, द्रुम आदि कहलाते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं, पर्यायवाची कहलाते हैं, ठीक है। और पंछी का तत्सम रूप है खग, ठीक है, खग होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि संधि, शब्द रूप, धातु रूप, तो तीनों यहाँ पर आपको तीनों के क्वेश्चन मिलेंगे और सारे आपको सही करने हैं। तो प्रत्येकम में कौन सी संधि है, तो आपके सिलेबस में सिर्फ यण संधि है, ठीक है। तो कितना भी क्वेश्चन पूछा जाएगा लेकिन यण ही आएगा, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। आप लोगों को बस आपके ब्रेन को सही रखना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है कितना भी हो जाए हमें अपने सिलेबस से बाहर नहीं जाना है, ठीक है, ठीक है। तो आप लोगों को कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। प्रत्येक, तो जहाँ पर आधा शब्द आ जाएगा वहाँ पर यण संधि होगी, तो प्रत्येक में कौन सी संधि है, यण संधि, ठीक है। और मध्वरिका कौन संधि विग्रह होगा, तो मध्वरिका मधुधन अरि होगा, तो जहाँ पर आपको मधुधन अरि मिले वहाँ पर आप टिक कर दो, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, मधु शब्द के चतुर्थी विभक्ति एक वचन का क्या रूप होगा, तो यहाँ पर आप विभक्ति जब याद रखे रहोगे, ठीक है, मैं आपको बता दूंगी कैसे याद करना है। और फिलहाल तो यहाँ पर ऑप्शनली क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, उसको देखिए, ठीक है। तो मधुने, ठीक है, मधुने आपका चतुर्थी विभक्ति एक वचन होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, फलेषु किस विभक्ति व वचन का रूप होगा, तो फलेषु जो है वह सप्तमी विभक्ति बहुवचन का रूप है, ठीक है, इसको टिक करेंगे। अगला जो आएगा, पठ धातु लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप होगा, तो कौन सा होगा, पठ का जो है पठति होगा, ठीक है, ये सही होगा। हसत शब्द हंस धातु के किस लकार का रूप है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और लट लकार, ठीक है, इस पर टिक करेंगे, लट लकार यानी वर्तमान काल का, ठीक है। तो हमारे जो ओ एम आर सीट पर आपको भरनी है बीस नंबर के क्वेश्चन, वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं।